हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel seat in NEET पर। स्टूडेंट, हम लोग बायोलॉजी के वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर रहे हैं और दो सीरीज कर रहे हैं, एक हिंदी की सीरीज चल रही है, एक इंग्लिश की सीरीज चल रही है, जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर एग्जाम में आ चुके हैं और नेक्स्ट ईयर आने का हंड्रेड परसेंट चांस है। तो ये NEET लेवल का क्वेश्चन है, बट स्टूडेंट आप लोग NURSING PARAMEDICAL pharmacy के लिए ये सभी क्वेश्चन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि अगर आप एग्ज़ाम दिए होंगे या फिर देंगे तो देखेंगे कि NEET के क्वेश्चन 20 क्वेश्चन 30 क्वेश्चन में से 20 क्वेश्चन NEET के लेवल के ही रखे जाते हैं। तो आप लोग के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो स्टूडेंट फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, androecium and gynoecium are of a flower of. जो एंड्रोसियम और गाइनोसियम होते हैं ये पुष्प के क्या होते हैं? इसेंशियल होल होते हैं या एसेसरी होल होते हैं, नॉन एसेंशियल होल होते हैं या ऑल ऑफ these होते हैं। तो ये इसेंशियल होल होते हैं, मतलब अनिवार्य चक्र होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा, आप लोग फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट कर लीजिए। और इसका क्या डिफिनीशन एक्सप्लेनेशन देख ले देख लीजिए। Androecium and gynoecium take a direct part in sexual reproduction. जो एंड्रोसियम गाइनोसियम होता है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में डायरेक्ट रोल इसका होता है। They are called essential whorl इसी को कहते हैं। ये भी देख लीजिए, कैलिक्स एंड कोरोला जो होता है do not take part in sexual reproduction, hence called ये एसेसरी होल होता है, मतलब सहायक चक्र होता है। तो आप लोग ये क्लियर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है snake and lizard shed their scales are. जो इसमें क्या स्नेक सर्प तथा छिपकली अपनी शल्क को त्वचीय केंचुल के रूप में छोड़ते हैं, यह है क्या है? डर्मिस है, त्वचा है, फिर या एपिडर्मिस है, सी ऑप्शन कार्निफाइड सेल्स है, शल्क युक्त कोशिकाएं को कार्निफाइड सेल्स कहते हैं, और D option none of these. तो जो सी ऑप्शन कह रहा है शल्क युक्त कोशिकाएं cornified cells, option number C सही हो जाएगा। और इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। Reptiles are mostly terrestrial animal, ज़मीन पे अधिकतर रेप्टाइल्स पाए जाते हैं। And their body covered by dry and cornified skin से इसकी बॉडी कवर्ड होती है। एपिडर्मल स्केल आर स्क्यूटिस छुड़ाते रहते हैं अपनी स्किन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, hyposecretion of steroid hormone. Hyposecretion of steroid hormone from adrenal gland leads to. Question कह रहा कुछ फर्स्ट ऑप्शन में दे रहा एडिसन डिजीज, बी ऑप्शन में कुशिंग डिजीज, सी ऑप्शन में ड्वार्फिज्म, डी ऑप्शन में नन ऑफ दी एबव। कह रहा है कि hyposecretion of steroid hormone adrenal gland से स्टीरॉयड हार्मोन के अतिस्राव से क्या होता है? अगर कम होगा, हाइपो मतलब कम हो जाता है, हाइपर मीन्स अधिक, hyposecretion of steroid hormone, steroid hormone का हाइपोसिक्रेशन होना, कम सिक्रेशन अधिक होता, कम हो जाता है सिक्रेशन होना, तो कौन सा डिजीज हो जाता है? Addison disease. Option number first ही सही हो जाएगा। एडिसन डिजीज क्या होती है? Hyposecretion of steroid hormone like cortisol and aldosterone secreted from adrenal cortex से, एड्रिनल कार्टेक्स से ये सिक्रेट होते हैं from adrenal gland, lead to Addison disease हो जाती है। और the hypo hyper secretion of cortisol glucocorticoid lead to Cushing disease हो जाती है। और ड्वार्फिज्म कब होती है, बौना कब हो जाता है ह्यूमन? जब उसमें क्या ग्रोथ हार्मोन का क्या हो जाए, लो हो जाए सिक्रेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन कह रहा है which one of the following pairs of food component in human reaches the stomach totally undigested. कह रहा है मनुष्य में आहार घटकों के निम्नलिखित युग्म में से कौन सा आमाशय में पूरी तरह बिना पचे पहुंचता है? तो प्रोटीन और starch first option, B option starch और फैट, और C option fat and cellulose, D option starch and cellulose. तो इसमें स्टार्च दे रहा है, स्टार्च जो मुंह माउथ होता है यहीं से पाचन शुरू हो जाता है, स्टार्च यहाँ भी है, स्टार्च यहाँ भी है, और फैट और सेलुलोज जो होता है बिना पचे हुए स्टोमच में पहुंचता है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट करिए। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। Starch digested in the buccopharyngeal cavity, starch यहीं से क्या हो जाता है, डाइजेस्ट, डाइजेस्ट हो जाता है थर्टी परसेंट, और cellulose not digested in human because cellulose contain beta one four linkage. आप ये भी देख, पूछा भी गया क्वेश्चन कि सेलुलोज में कौन सा लिंकेज पाया जाता है, तो बीटा वन फोर लिंकेज पाया जाता है। और क्या जो enzyme protein digestion in the stomach, protein तो डाइजेस्ट हो जाती है स्टोमच में, तो सभी को पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है the asexual spores are generally not found in. Asexual spores जो होती है वो जनरली किस किस में नहीं पाई जाती है, किस बेसिडियोमाइसिटीज में, बी एस्कोमाइसिटीज, सी ड्यूटेरोमाइसिटीज और डी जाइगोमाइसिटीज। आसेक्सुअल स्पोर नहीं पाए जाते बेसिडियोमाइसिटीज। बेसिडियोमाइसिटीज का एक नाम और याद कर लीजिए आप लोग, mushroom, M A S H R double O M, mushroom याद कर लीजिए। इसमें नहीं पाया, नहीं पाया जाता क्या, अलैंगिक बीजाणु, आस-, आसेक्सुअल स्पोर नहीं पाया जाता। बेसिडियोमाइसिटीज मशरूम होते हैं जो मिट्टी में लट्ठे तथा वृक्ष के ठूठों पर तथा सजीव पादपों के अंदर परजीवी के रूप में उगते हैं। ये कह रहा है एक्सप्लेनेशन में कह रहा है basidiomycetes are mushroom that grow in soil on logs and tree stem and living plant body are parasite. Next question number इन ईसीजी में दी रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल, इसमें देख लीजिए रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल की बात कर रहा है, तो आप ऐसे बनाएंगे इसको P P Q R S T, ये P Q R S T, तो ये कह रहा है इस लेवल पे क्या होता है ईसीजी में, रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल में टी वेव पे होता है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। और टी वेव क्या होता है, टी वेव हम लोग देख लेंगे। T wave represent the return of the ventricle from excited to a normal state, repolarization कहते हैं। The end of the T wave mark the end of the systole, ये भी पूछता है कि एंड ऑफ द सिस्टोल किस पे होता है, तो टी वेव पे होता है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे, the cells of the embryo sac in the chalaza end are called. जो एम्ब्रियो सैक होता है उसमें कह रहा चलाजा एंड पे क्या होता है। एम्ब्रियो सैक का हिंदी क्या होता है, भ्रूण कोश होता है। तो भ्रूण कोश में जो चलाजल एंड होती है वहाँ पे थ्री एंटीपोडल सेल होती हैं। एंटीपोडल सेल ये भी पूछा गया, एंटीपोडल सेल हेप्लॉइड होती हैं कि डिप्लॉयड होती हैं, तो ये हेप्लॉइड होती हैं। तो थ्री एंटीपोडल सेल होती हैं चलाजल एंड पे, और इसमें माइक्रोपाइलर एंड होता है और चलाजल एंड होता है। कभी-कभी क्वेश्चन ये भी पूछता है कि ये जो एम्ब्रियो होता है, एम्ब्रियो सैक होता है, भ्रूण कोश होता है, ये कितना सेल इसमें होते हैं और कितने न्यूक्लिएटेड होते हैं, तो ये सेवन सेल एट न्यूक्लिएटेड होता है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। और ये देख लीजिए, ये क्वेश्चन पूछा गया, बार बार क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं, सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया था कि डबल फर्टिलाइजेशन, ये देख लीजिए डबल फर्टिलाइजेशन में कितनी न्यूक्लियस इन्वॉल्व होते हैं, तो आप लोग याद कर लीजिए five N U C L E I, five nuclei, five nucleus involve होते हैं डबल फर्टिलाइजेशन में, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन कह रहा है emulsification of fat is carried out by, वसा का पायसीकरण किसके द्वारा किया जाता है। इमल्सिफिकेशन मीन्स होता है पायसीकरण, तो यह, यह पैंक्रियाटिक जूस के थ्रू किया जाता है इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट, फैट का इमल्सिफिकेशन या सेल के थ्रू किया जाता है या बाइल के थ्रू या म्यूकस ऑफ इंटेस्टाइन। तो ऑप्शन नंबर सी सही करेंगे, जो लीवर के थ्रू सिक्रेट होता है और गाल ब्लेडर में स्टोर होता है, ये जाके फैट का इमल्सिफिकेशन करता है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। The bile salt are produce in liver, liver से प्रोड्यूस होता है and are stored in gall bladder. Bile salt like sodium glycolate, जैसे बाइल साल्ट, कभी ये भी क्वेश्चन पूछा कि बाइल साल्ट में क्या होता है, तो sodium glycolate and sodium taurocholate होता है। ये क्वेश्चन आप लोग क्लियर कर लीजिए। और ये क्या करता है, ये सरफेस टेंशन जो होता है उसका बढ़ा देता है फैट मॉलिक्यूल का, और ब्रेक तोड़ देता है into the minute of droplets में, छोटे छोटे कणों में तोड़ देता है। The process is known and emulsification, इसी को कहते हैं। Next question number, In plant meiosis occurs in, पौधों में अर्धसूत्री विभाजन किसमें होता है? कह रहा है पौधों में अर्धसूत्री विभाजन मियोसिस जो होता है वो किसमें होता है? फर्स्ट ऑप्शन एंथर दे रहा है, बी ऑप्शन रूट टिप दे रहा है और सी ऑप्शन कैम्बियम और डी ऑप्शन पॉलन ग्रेन। तो प्लांट में मियोसिस जो होता है वो एंथर में होता है। इसका एक्सप्लेनेशन ए ऑप्शन सही हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। Meiosis occurs in pollen mother cells of anther. Pollen mother cells के एंथर में क्या मियोसिस होता है? कहाँ पे होती है? तो अर्धसूत्री विभाजन जो पराग कोश की पराग मातृ कोशिकाओं में होता है। Next question number very most important question है। कह रहा है गार्ड सेल्स हेल्प, जो गार्ड सेल होती हैं क्या हेल्प करती हैं? रक्षक कोशिकाएँ मदद करती हैं किसमें? फर्स्ट ऑप्शन ट्रांसपायरेशन, वाष्पोत्सर्जन कहते हैं, या गटेशन, या C option increasing temperature of leaf, D option decreasing gaseous exchange. तो गार्ड सेल जो होती हैं वो हेल्प करती हैं ट्रांसपायरेशन में, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। और इसका एक्सप्लेनेशन भी देख लेते हैं। क्वेश्चन इसके एक्सप्लेनेशन से भी पूछा गया है। कह रहा है गार्ड सेल जो होती हैं वो हेल्प करती हैं इन ट्रांसपायरेशन में। एक क्वेश्चन ये पूछा गया है और दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है transpiration is the evaporation of the water from the aerial part. क्या हो जाता है? वाष्पोत्सर्जन हो जाता है पौधे के वायवीय भागों से। जैसे वायवीय भागों से जल का वाष्पीकरण हो जाता है, विशेष रूप से पत्तियों, पत्तियों से होता है, सबसे अधिक पत्तियों से होता है, but plant part of the specially leaf से होता है, बट आल्सो स्टेम से भी होता है थोड़ा बहुत, और फ्लावर से होता है और रूट से भी होता है। यहाँ से क्वेश्चन बना है कि ट्रांसपायरेशन कहाँ कहाँ से होता है, तो मैक्सिमम तो लीफ से होता है, but stem, flowers and root तीनों और जगह से होता है। The stomatal opening allow the diffusion of carbon dioxide and oxygen during photosynthesis. Photosynthesis के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का डिफ्यूजन होता है, किसके थ्रू? इसी के थ्रू होता है, स्टोमेटा के through. Next question, organism process characteristic of both plant and and an animal. Question कह रहा है निम्नलिखित में से किस जीव में एक पौधे और एक प्राणी दोनों की विशेषताएं हैं। ये हम लोग को देखना है कि पौधे और प्लांट की विशेषता किसमें होती है। फर्स्ट ऑप्शन माइकोप्लाज्मा दे रहा है, बी ऑप्शन पैरामीशियम दे रहा है, C option bacteria, D option Euglena दे रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी हम लोग करेक्ट करेंगे, यूग्लीना। यूग्लीना एक जीव है जिसमें एक पौधे और एक प्राणी दोनों की विशेषताएं होती हैं, क्योंकि यह एक कसाब के साथ संचलन कर सकता है और इसमें पर्णहरित मतलब क्या क्लोरोफिल भी होता है। इसका पोषण मिश्र पोषित होता है, इसीलिए जैसे देख लीजिए एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। The Euglena is an organism who is present both the characteristic of plant and animal as it can move with a flagella and also contains chlorophyll. Chlorophyll present होता है। Its nutrition is mixotrophic. ये भी क्वेश्चन पूछा गया, मिक्सोट्रॉफिक कौन होता है, तो वो होता है Euglena. Next question number Microscopic study of tissue is known as, कह रहा है ऊतकों के सूक्ष्मदर्शी अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो माइक्रोस्कोपिक जब टिश्यू टिश्यू की बात आ जाए तो हिस्टोलॉजी होता है, टिश्यू की study histology. Option number first direct सही करिए। और ऊतकों और अंगों को उनके कार्यों के संबंध में सूक्ष्मदर्शी अध्ययन ऊतक विज्ञान के रूप में जाना जाता है ना, तो इसीलिए हिस्टोलॉजी फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। Next question number, Darwin finches are an excellent example of, कह रहा है डार्विन की फिंच किसका एक महत्वपूर्ण उदाहरण है? तो अनुकूली adaptive radiation, B option seasonal migration, C option brood parasitism और डी ऑप्शन कनेक्टिंग लिंक्स। तो फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, अनुकूली विकिरण, एडाप्टिव रेडिएशन फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। डार्विन के फिंच अनुकूली विकिरण का एक उत्कृष्ट उत्कृष्ट उदाहरण है। तो एडाप्टिव रेडिएशन जो होता है प्रजातियों का एक छोटे समूहों का एक बड़ी संख्या में संतति में विभाजित करना, मतलब ट्रांसफ़र होना। Darwin finches are excellent example of adaptive radiation. Adaptive radiation is the occurrence of the diversification of single or small group of species into large number of large in number में ट्रांसफ़र होना क्या कहलाता है? Adaptive radiation. यहाँ से क्वेश्चन आना फिक्स है, यहाँ चाहे एनिमोफिली, इंटमोफिली, हाइड्रोफिली से तीन से क्वेश्चन आना फिक्स है। तो यहाँ पे कह रहा है ये ट्रिक हम पकड़ लेते हैं, स्टिकी पॉलन ग्रेन, कहीं भी चिपकीदार ग्रेन्स हो, पॉलन ग्रेन हो, स्टिकी मतलब चिपकना होता है, तो वह इंटमोफिलस होता है, क्योंकि कीट पे चिपक के दूसरे फ्लावर पे जाके गिरना, ये स्टिकी का, इसीलिए इसीलिए स्टिकी पॉलन ग्रेन दे रहा है। तो समझ लीजिए आप इंटमोफिली की बात कर रहा है। Why with large and attractive colour flower is characteristic of flower showing, बड़े और आकर्षक रंगीन पुष्पों के साथ चिपचिपे परागकण पुष्प की विशेषता है, जो दर्शाता क्या है? एनिमोफिली मतलब वायु द्वारा, एंटीमोफिली, बी ऑप्शन कीट परागण कहते हैं बी ऑप्शन को, सी को क्या कहते हैं? हाइड्रोफिली जल परागण कहते हैं, और डी ऑप्शन मलाइकोफिली जो घेंघा परागण होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इंटमोफिली हो जाएगा, बी ऑप्शन हम लोग करेक्ट करेंगे और इसका एक्सप्लेनेशन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Entomophilous type of pollination take place through the agency of insect के थ्रू होता है, और ये insect the entomophilous flower are brightly coloured होते हैं and fragrant to the attractive the insect, insect को अट्रैक्ट करते हैं। ऐसे मान लीजिए परागित जो पुष्प होते हैं चमकीले रंग के होते हैं और सुगंधित होते हैं। ये परागकणी के शरीर से जैसे जैसे इंसेक्ट के शरीर से आसानी से जुड़ने के लिए इनके परागकण जो होते हैं वो चिपक चिपचिपे होते हैं, कांटेदार चिपचिपे होते हैं। जब कीट पुष्पों के आसपास आते हैं तो परागकण जो होता है उनके शरीर पर झड़ जाते हैं, और जब ये जब ये उड़ते हैं और अन्य पुष्पों के पास जाते हैं तो ये स्टिग्मा जो होती है फ्लावर की, स्टिग्मा होती है, उन्हीं के उन्हीं के सम्मुख ये परागकण जो चिपका होता है वो झाड़ देते हैं, जो चिपचिपे होने के कारण तुरंत इनके शरीर से परागकण प्राप्त करते हैं। इस प्रकार स्वपरागण मतलब पर परागण होता है, मतलब दोबारा पॉलिनेशन हो जाता है। तो ये इनकी क्रिया थी। Next question number important question है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है न्यूरो हाइपोफाइसिस और एडिनो हाइपोफाइसिस से क्वेश्चन बनता ही है। तो कह रहा है the posterior lobe of the pituitary is called, जो पीयूष ग्रंथि होती हैं, ये कह रहा है पीयूष ग्रंथ की posterior lobe pituitary is called, उसको क्या कहते हैं? तो आप लोग एक याद कर लीजिए, पान याद कर लीजिए, हम ऐसे ही याद किए थे, पान याद किए थे और बहुत बार क्वेश्चन सही किए हैं। पोस्टीरियर पिट्यूटरी न्यूरोहाइपोफाइसिस, जो हम लोग पान खाते हैं पोस्टीरियर पिट्यूटरी को न्यूरोहाइपोफाइसिस कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट करके हम लोग क्वेश्चन आगे बढ़ जाएंगे। ये देख लीजिए, एक्सप्लेनेशन देख लीजिए जो कि इम्पोर्टेंट है। पीयूष ग्रंथ की पोस्टीरियर लोब की of the pituitary is called neurohypophysis and is composed of non myelinated nerve fibre and branching nerve cell. It store and release two hormone oxytocin and vasopressin. ये जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी होती है न्यूरोहाइपोफाइसिस से दो ही हार्मोन रिलीज होते हैं, एक ऑक्सीटोसिन और एक ऑक्सीटोसिन और एक vasopressin. Next question number student, ये NEET लेवल एग्जाम है, NEET स्टूडेंट के लिए तो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी हैं, बट स्टूडेंट NURSING और paramedical pharmacy के लिए ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। लेकिन बट स्टूडेंट आप लोग इस चैनल को तेज़ी से ग्रो करिए, अपने फ्रेंड्स और व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। तो आप लोग चैनल को तेज़ी से ग्रो करिए, क्वेश्चन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप ही लोग के लिए ये सभी ये चैनल है, आप ही लोग के लिए क्वेश्चन भी है और सिलेक्शन आप ही का ही होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कह रहा है purified antibiotic penicillin of Penicillium notatum was discovered by, जो पेनिसिलियम नोटेटम की शुद्ध प्रतिजैविक पेनिसिलिन की खोज जो है किसके द्वारा की गई थी, ये पूछ रहा है। तो purified antibiotic penicillin of Penicillium notatum was discovered by Alexander Fleming. तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा। बी ऑप्शन में हवार्ड फ्लोरे दे रहा, अर्न्स्ट चैन दे रहा है, ये दोनों तो इसका एक्शन पोटेंशियल जनरेट किए थे जिसको नोबेल प्राइज भी दिया गया था। एक्सप्लेनेशन में भी देख लेते हैं, एक क्वेश्चन यहाँ से भी बना था, penicillin was discovered by Alexander Fleming, एक क्वेश्चन ये हो गया फ्रॉम, और एक क्वेश्चन ये हो गया फ्रॉम पेनिसिलियम नोटेटम फंगस, ये कहाँ से मिला था, फंगस से मिला था, ये भी क्वेश्चन पूछता है कि पेनिसिलिन कहाँ से मिला था, किससे, बैक्टीरिया, वायरस, फंगाई, एल्गी ऐसे देता है, तो फंगस ऑप्शन सही हो जाता है। और तीसरा क्वेश्चन क्या बनता है, today penicillin was also obtained by Penicillium chrysogenum, और ये क्वेश्चन ये बनता है Fleming Chain and Florey were awarded the Nobel prize 1945, ये भी पूछता है, ये सन पूछ लेता है। द डिस्कवर क्या किए थे फ्लेमिंग चैन फ्लोरे को नोबेल प्राइज मिला था 1945 में कि कौन किस चीज़ की डिस्कवरी किए थे, तो पेनिसिलियम एक एंटीबायोटिक थी, उसी के डिस्कवरी की वजह से इनको फ्लोरे चैन, हवार्ड फ्लोरे चैन को क्या मिला था, फ्लेमिंग चैन एंड फ्लोरे को नोबेल प्राइज 1945 में मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर स्टूडेंट, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो स्टूडेंट थैंक यू स्टूडेंट, आप लोग शेयर ज़रूर करिए। तो स्टूडेंट हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बेस्ट क्वेश्चन के साथ मिलते हैं। Thank you, bye bye.